मैं ये यति महाराज आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ और आप सभी को, आप सभी दर्शकों को धनतेरस की हार्दिक शुभकामना देता हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में धनतेरस के बारे में बताऊंगा और दीप प्रकट करने के शुभ मुहूर्त के विषय में बताऊंगा। वीडियो के अंत में मैं आपको यह बताऊंगा कि धनतेरस से दीपावली तक कौन-कौन से यंत्र जो है आप सिद्ध करके उसको आप पूजन कर सकते हैं या बाद में घर में लगा सकते हैं। आप मेरा यह वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट होता है तो तुरंत आपको सूचना मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख सकें। सबसे पहले मैं आपको धनतेरस के दिन का पंचांग बता रहा हूँ। धनतेरस जो है दिनांक 10 नवंबर 2023 शुक्रवार को मनाई जाएगी। कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगी, फिर त्रयोदशी तिथि शुरू होगी। हस्त नक्षत्र मध्य रात्रि बारह बजकर आठ मिनट तक रहेगा, फिर चित्रा नक्षत्र शुरू होगा। विष्कम्भ योग जो है शाम को पाँच बजकर छः मिनट तक रहेगा, फिर प्रीति योग शुरू होगा। तैतिल करण दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा, फिर गर करण शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात कन्या राशि में गोचर करता रहेगा। धनतेरस को राहुकाल दिन में दस बजकर उनसठ मिनट से बारह बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। धनतेरस को अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजे से बारह बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा और गोधूली वेला जो है शाम को पाँच बजकर इक्यावन मिनट से छः बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। सूर्योदय धनतेरस के दिन सुबह छः बजकर तिरपन मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम को पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर होगा। यम दीपदान का जो समय है वह गोधूली वेला में किया जाएगा। शाम को पाँच बजकर इक्यावन मिनट से छः बजकर सत्रह मिनट के बीच में आप दीप जलाकर यम दीपदान कर सकते हैं। धनतेरस के दिन धन्वंतरी देव की पूजा और धन की पूजा किस समय कर सकते हैं, यह शुभ मुहूर्त मैं बता रहा हूँ। यह चौगड़िए के हिसाब से मैं आपको शुभ मुहूर्त बता रहा हूँ कि धनतेरस के दिन शुक्रवार को सुबह छः बजकर तिरपन मिनट से आठ बजकर पंद्रह मिनट तक चर का चौगड़िया रहेगा और सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर सैंतीस मिनट तक लाभ का चौगड़िया रहेगा। दोपहर में बारह बजकर बाईस मिनट से एक बजकर चौवालीस मिनट तक शुभ का चौगड़िया रहेगा और शाम को चार बजकर अट्ठाईस मिनट से पाँच बजकर इक्यावन मिनट तक चर का चौगड़िया रहेगा।
दिनांक 10 नवंबर को धनतेरस का दिन है और धनतेरस के दिन से ही दीपावली का पाँच दिवसीय दीपोत्सव पर्व शुरू हो जाता है। इन पाँच दिवसीय दीपोत्सव पर्व का पहला दिन धनतेरस के रूप में मनाया जाता है और धनतेरस के दिन समुद्र मंथन के समय आयुर, आयुर्वेद के देव धन्वंतरी जी प्रकट हुए थे। इसलिए धनतेरस के दिन आयुर्वेद के जन्मदाता के दिन धन्वंतरी देव की पूजा जो है की जाती है। आज के दिन यानी धनतेरस के दिन को शुभ इसलिए माना जाता है कि आज के दिन माता लक्ष्मी जी के आगमन की पूर्व तैयारियाँ शुरू हो हो गई थी। माता लक्ष्मी जी को धन की देवी माना जाता है और इसलिए ही आज के दिन घर में कुछ नया वस्तु खरीदने को शुभ माना जाता है। आज धनतेरस के दिन क्या क्या खरीदना शुभ रहेगा या रहेगा, यह देखने से पहले मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूँ कि जल्दी ही मैं आपकी राशि के लिए नया साल 2024 का नया साल कैसा आपके लिए बीतेगा, इस बारे में मैंने सभी बारह राशियों के लिए अलग अलग वीडियो बनाए हैं। वह मैं एक एक वीडियो करके पोस्ट करता रहूँगा, ये दीपावली बाद में करूँगा। आप अपनी राशि का वीडियो जो है ज़रूर देखना कि आने वाला साल आपके लिए कैसा बीतेगा। और एक विशेष सूचना है कि मैं हर वर्ष मेरे यहाँ पर महालक्ष्मी माता का पूजन करता हूँ। उसमें बहुत लोग अपने नाम से पूजा करवाते हैं। अगर आप भी अपने नाम से पूजा करवाना चाहते हैं तो करवा सकते हैं। इस पूजा के लिए मात्र जो है तीन हज़ार रुपये का दक्षिणा शुल्क मैंने रखा है। यह दो हज़ार बारह तेरह से ही रखा हुआ है। अब देखते हैं कि इस साल धनतेरस को क्या क्या खरीदना शुभ रहेगा। तो धनतेरस के दिन यदि सोना, चांदी, मकान, भूमि, वाहन, बर्तन या फिर राशि के अनुसार कोई यंत्र खरीदा जाए तो यह शुभ माना जाता है। नए सामान के साथ में माता लक्ष्मी हमारे घर में शुभ के रूप में प्रवेश कर रही है, इसलिए ही नए बर्तन आदि में गुड़ की लापसी आदि, मीठा भोजन आदि पका करके गरीबों में बांटा जाता है और मूक पशुओं को <coughs> मूक पशुओं को भी खिलाया जाता है। लक्ष्मी जी की नज़र हमारे पूरे घर पर पड़े, इसलिए शाम के समय में महालक्ष्मी माता का आह्वान करना चाहिए शुभ समय में, और माता जी की स्थापना करके उनका जो है आरती करना चाहिए। एक थाली में ग्यारह इक्कीस दीपक जला करके पूरे घर में माता जी की आरती करने के बाद में घुमाएँ। ऐसा माना जाता है कि महालक्ष्मी माता की स्थापना धनतेरस के दिन करने के बाद में उनकी पूजा अर्चना करें, उनकी आरती करें और उसके बाद में पूरे घर में घुमाएँ, ताकि माता की जो दृष्टि है वह हमारे घर के अंदर पूरे हर कोने में चली जाए। और फिर शाम के समय में घर के अंदर बाहर बहुत सारे दीपक लगा करके घर को अंदर बाहर से सजाकर खुशी खुशी पूर्वक यह पाँच दिवसीय दीपोत्सव दीपावली का पर्व की शुरुआत करनी चाहिए। नया झाड़ू और नया सूपड़ा खरीद कर उनका भी पूजन करें और शाम के समय में दीपक प्रज्वलित करके अपने घर में सजाएँ, घर के बाहर सजाएँ, दुकान में भी सजाएँ और घर के पास में अगर मंदिर है, गौशाला है, नदी है, घाट है, कुएँ हैं, तालाब है, बगीचा है, तो वहाँ पर भी दीपक जलाकर रोशनी करनी चाहिए। यति वाणी के अनुसार अगर देखें <clears throat> तो यथाशक्ति आप तांबे, पीतल, चांदी के ग्रह उपयोगी नवीन बर्तन राशि के अनुसार खरीदें और आभूषण आदि भी आप इस दिन खरीद सकते हैं। खेतों में हल जुती मिट्टी को दूध में भिगोकर उसमें सेमर की शाखा डालकर तीन बार अपने शरीर पर फेरें और कार्तिक स्नान करके प्रदोष काल में घाट, गौशाला, बावड़ी, कुआँ, मंदिर आदि स्थानों पर तीन दिन तक लगातार आप दीपक जलाएँ। शुभ मुहूर्त में अपने व्यावसायिक प्रतिष्ठान प्रतिष्ठान पर नई गद्दी बिछाएँ धनतेरस के दिन और पुरानी गद्दी को भी अगर आप चाहें तो साफ सुथरा करके झटक के नए कपड़े वस्त्र आदि उसके ऊपर लगा करके वो स्थापित कर सकते हैं। धनतेरस के दिन धन और लक्ष्मी के संबंधित या व्यापार बढ़ाने का कोई यंत्र आदि या कोई आपकी इच्छा के अनुसार फोटो आदि खरीद कर लगाना चाहिए। धनतेरस को अपने घर के मंदिर को साफ सफाई करके घी का दीपक जलाकर धूप अगरबत्ती करके एक चौकी पर चावल का स्वास्तिक बनाकर उस पर एक दीपक बीच में और चारों कोनों पर एक एक दीपक रखना चाहिए और फिर माता का ध्यान करके घर में लाए गए नए सामान की पूजा करनी चाहिए। कुमकुम से बर्तनों में ओम लिखें और स्वस्तिक बनाएँ। मन में माता का ध्यान करके शुभ मंगल कामना की प्रार्थना करनी चाहिए और फिर चौकी के सामने बैठकर माता के किसी मंत्र की चार माला का जाप करना चाहिए और फिर सब घर के मेंबर साथ में बैठकर धनतेरस के दिन से लेकर दीपावली तक अगर हो सके तो एक साथ बैठकर खाना भी रात का खाए साथ में। धनतेरस के दिन बहुत लोग अपने घर में सोना, चांदी या प्रचलन में चलने वाले जो पुराने सिक्के होते हैं, एक रुपये के, दो रुपये के, पाँच रुपये के, दस रुपये के, ऐसे सिक्कों को एक थाली में रख के उसको पंचामृत से धोते हैं और फिर शुद्ध पानी से धो करके एक थाली में सजा करके उसकी कुमकुम से पूजा करते हैं और फिर <clears throat> उन सिक्कों को एक लाल थैली में डाल करके कुछ लौंग और चांदी का कोई टुकड़ा या अंगूठी या बिछुड़ी जो भी है डाल करके उसमें उस पोटली को तिजोरी में भी रखते हैं। आ, धनतेरस के दिन घर के अड़ोस पड़ोस के छोटे बच्चों के हाथ में भी एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया देने का रिवाज है। वह इसलिए कि धन बच्चों में बांटने से वो खुश होते हैं और उनकी खुशी माता लक्ष्मी के रूप में फिर हमारे घर में प्रवेश करती है और साल भर हमारे घर में खुशियाँ ही खुशियाँ रहती है। धन दान की संपन्नता भी बनी रहती है। धनतेरस को हिंदू धर्म में एक पवित्र और सर्व सिद्ध सिद्धि प्रदान करने वाला जो है दिन माना जाता है, यानी कि सर्व सिद्धि प्रदान करने वाला अबूझ मुहूर्त वाला धनतेरस का दिन माना जाता है। इसलिए धनतेरस के दिन आप भी अपने घर को साफ सुथरा करें और सिक्कों को शुद्ध पानी से धोएँ और बताए गए तरीके से तिजोरी में रखें। साथ ही घर में दीप जल, दीप प्रकट करके अंदर बाहर सजाएँ। इससे माँ लक्ष्मी का आपके घर में आगमन होगा और आपके घर से नेगेटिविटी के साथ में सभी आठ प्रकार की दरिद्रता जो है वह भी निकल जाएगी। आप लक्ष्मी जी का आह्वान करते समय उनसे सभी प्रकार की शुभ आशीष भी जरूर मांगे। माँ लक्ष्मी जी की कृपा तभी मिलती है जब घर शुद्ध हो और आपस में सभी प्रेम से रहे। जहाँ कलश होता है वहाँ माँ निवास, जहाँ कलेश होता है वहाँ माँ निवास नहीं करती है। और इसलिए धनतेरस को आप सब प्रेम से रहते हुए माँ का आह्वान करें और पूजा करके उनका आशीर्वाद पाएँ। मेरी हार्दिक शुभकामना और आशीर्वाद भी आप सभी के साथ है। आपका यह पाँच दिवसीय दीपोत्सव पर्व हँसी खुशी से बीते और माँ लक्ष्मी जी की कृपा भी आपको मिले और आपका आने वाला साल हँसी खुशी के साथ बीते और आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो। यह मेरी आपके लिए हार्दिक शुभकामना है और मेरा आशीर्वाद भी आपके साथ है। मैं हर साल जो है धनतेरस से लेकर दीपावली तक कुछ यंत्रों को भी सिद्ध किया करता हूँ। अगर आपको इन यंत्रों में से मैं नाम बता रहा हूँ अभी, अगर चाहिए तो आप मेरे से मंगवा सकते हैं। इसके लिए मैंने बिल्कुल मामूली कहते हैं ना कि दक्षिणा शुल्क रखा हुआ है। धनतेरस के दिन मैं लक्ष्मी यंत्र, कुबेर यंत्र, वैभव लक्ष्मी यंत्र, महालक्ष्मी यंत्र, व्यापार वृद्धि लक्ष्मी दायक यंत्र, अद्भुत लक्ष्मी प्राप्ति यंत्र, अष्टलक्ष्मी यंत्र, सुख शांति वृद्धि यंत्र, पद्मावती यंत्र और भैरव यंत्र आदि भी मैं अनेक प्रकार से उनके जाप करके सिद्ध किया करता हूँ, उनका पूजन करके रखता हूँ। तो आप चाहें तो मेरे से मंगवा सकते हैं।
आज के वीडियो में मैंने आपको धनतेरस के विषय में काफ़ी जानकारी दी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को भी धनतेरस के बारे में जानकारी मिले। कल मैं आपको दीपावली के पूजन मुहूर्त के बारे में और दीपावली पर पूजन कैसे किया जाता है, यह मैं पूजन विधि बताऊंगा कि आप महालक्ष्मी माता का पूजन किस विधि से करें। मैं पूरी संपूर्ण विधि आपको बताऊंगा। आप मेरे बताए विधि के अनुसार मेरा वीडियो चालू करके आप इस बार लक्ष्मी माता का पूजन करें, आपके घर में माता लक्ष्मी का आगमन जरूर होगा। कल मिलते हैं, तब तक जय जिनेंद्र।